भारत में हो रहे लोक सभा चुनाव 2019 का आखिरी दौर आप पहुचा है और ऐसे में रोज एक नया मुद्दा एक नया आरोप सामने आ रहा है पहले EVM की जाच का मुद्दा और अब EVM और VVPAT का देश भर में आवजाही का मुद्दा जिस पर राश्ट्रिय जनता दल आर जेडी की नेतावेल लालू यादव की पतनी राबडी देवी ने अपने आधिकारिक ट्वीटर अकाउंट पर चुनाव आयोग के लिए कई बड़ी सवाल उठाये हैं और साथ ही उन्होंने तेजस्वी यादव और बेटी रोहिनी के वोटिंग लिस्ट में नाम ना होने की बात को लेकर भी सवाल उठाया है राबडी का आरोप है कि देश भर के कोनों में इतनी सारी EVM बरामत की जा रही है ट्रको और निजी वहनों में EVM पकड़े जा रही है आखिर इतनी सारी EVM बशीने आ कहां से रही है और कहां जा रही है आखिर कौन है जो इन्हें ले जा रहा है और क्यों ले जा रहा है आखिर ये चुनाव आयोग के लिए बहुत बड़ा सवाल है राबडी देवी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर इन सभी मुद्दों को लेकर अपने सवालों को पोस्ट किया है राबडी अपने पहले ट्विट में लिखती है कि देश भर के स्ट्रॉंग रूम्स के आसपास EVM की बरामदगी हो रही है ट्रको और निजी वहनों में EVM पकड़ी जा रही है ये कहां से आ रही है और कहां जा रही है कब, क्यों, कौन और किसलिए इन्हें ले जा रहा है क्या यह पूर्व निर्धारित प्रक्रिया का हिस्सा है चुनाव आयोग को अतिशेग्र स्पस्ट कर देना चाहिए अब उसमें विलेकर बेशर्मी से काम कर रहा है वोटिंग के दिन तेजस्वी यादव को फर्जी तरीके से फसाने और बदनाम करने के लिए उसकी जंगा किसी और का फोटो लगा दिया गया ताकि बेवजा विवाद उत्पनकर नकरात्मकता वविग्ण पैदा किया जाए और अपने तीसरे टुइट में राबणी लिखती है कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के साथ चुनाव आयोग का एक ऐसा सलूप दुर्भाग्य पूर्ण है सोचिये आम मतदाता के साथ कैसा होगा चुनाव आयोग ने तेजस्वी की जंगा किसी और का फोटो लगाने के मामले में क्या कार्यवाही की इसका दोशी कौन है तेजस्वी के साथ ही ऐसा क्यों किया गया क्या साजिश रची जा रही थी और अंत में आखिरी ट्विट में राबनी अपनी बेटी रोहिणी के मतदाता सूची में नाम ना होने पर भी सवाल किया है उन्होंने लिखा मेरी बेटी रोहिणी मतदान से एक दिन पहले सिंगापुर से चल कर पटना आई लेकिन मत्वदाता सूची से उसका नाम गायब था भाचपा के कारेकरता सहे चुनाव आयोग अधिकारी बताएं कि उसका नाम सूची से क्यों और किसले काटा गया राबडी ने अपने ट्वेटर के जरीए चुनाव आयोग पर तो जैसे सवालों की लाइने ही लगा दी है अब देखना ये है कि चुनाव आयोग से किस तरह राबडी के इन सवालों का जवाब आता है नेक्स नाइन एस्पियन से पूजा की रिपोर्ट झालों की लाबडी के लाबड़ आता है